अगर कोई इसमें खरीदारी करना चाता है वो भी इसको ले सकता है और ट्रेडिंग का भी यहाँ एक मोका बन रहा है स्विंग ट्रेड करने के लिए कुछ छोटे टाइम फ्रेम के लिए एक दो महीने के लिए अगर किसी को ट्रेडिंग करनी हो उसके लिए भी इस्टोक आज मेरी नजर में आया तो इसलिए आज आपके साथ शेर कर रहा हूँ तो चलिए फटवट बात करते हैं, पहले हम बात कर लेते हैं ट्रेडिंग के लिए, जो लोग इसको ट्रेडिंग के लिए खरीदना चाते हो, उन लोगों के लिए पहले बात करते हैं, अगर आप इसको बाय करना चाते हो, स्विंग ट्रेड के लिए 15 दिन से लेके 45 दिन तक क के लिए hold कर सकते हो तो पहले आपके लिए बात करेंगे देखिए फ्राइडे के सेशन में काफी अच्छी closing दिया इसने लगबग 362 362 के price पे close हुए है और जो ये pattern यहां बन रहा है यहां देखिए इसमें एक अच्छी correction आई थी 400 से गीर के stock लगबग 340 के असपस गया है ठीक है अब वहां से अब ये दुबाड़ा बरना start हो गया है तो यहां देखिए trading के opportunity बन रही है अगर आप short term investor हो 15 दिन से लेके 45 दिन तक जो pattern यहां बन रहा है यहां stock ने momentum पकड़ा है पिछले कुछ दिनों है और इसी momentum में दिरे दिरे इसको खीच के यह 400 रुपे तक के आसपास इस stock को ले जा सकता है तो 390-400 रुपे के आसपास का target रख सकते हो कोई भी इस stock में dip आती है देखिए Monday को खुलता है stock थोड़ा सा नीचे आता है वो buying करने की opportunity होगी stock में घुसने की opportunity होईगी ठीक है अब देखिए अब बात कर लेते है stop loss की stop loss यहां बनेगा 340 रुपे का यह swing low का चलिए अब बात करते है इस stock में long term investing की क्या आपको इस stock को long term के लिए buy करना है तो देखिए long term investor अगर आप हो कम से कम 6 मेने से लेके एक साल के लिए minimum आप hold कर सकते हो तो definitely आप इस stock को buy कर सकते हो किस basis पर बता रहा हूँ पहले वो बात कर लेते हैं कि आज के time पे market चल रही है लगबग 19,800 पे sensex निफ्टी बंद हुआ है Friday के session में और इसका lifetime high भी लगबग 20,000 के असपास का है तो market lifetime high पे चल रही है सभी stocks mostly small cap, mid cap सभी company बहुत ज़्यादा high valuation पर इस वक्त्रेड करें काफी उपर ट्रेड कर रही है जब market lifetime high के असपास चल रही होते है mostly stock old time high के असपास चल रही होते है high valuation पे चल रही होते हैं और आपको अच्छा return देते हैं अब इस stock की बात करें BPCL की इसका आज की date में stock P.E. ratio जो है लगबग 3-4 गया है तो बहुत ही attractive valuation पे मिल रहा है एकदम throw away prices पे ये stock आपको मिल रहा है उसके लावा अभी recently जून quarter के risk के results आयते हैं वो काफी strong थे काफी अच्छे थे second quarter के results भी expect कर रहे हैं कि अच्छे ही आएंगे तो देखी valuation और fundamental के point of view से ये जो stock है ये अभी आपको सस्ते में मिल रहा है cheaply valued मिल रहा है इसलिए आप इसको investment के लिए buy करना चाहो तो कर सकते हो ठीक है technical के basis पे भी देखें अभी इसका हम थोड़ा सा कि अभी तक कुछ खास perform किया है नहीं यही 300 अरवे का इसका नीचे का level है लगबग 300 अरवे के आसपास आता है तो वहाँ पे इसको support मिलता है और stock फिर वापस उपर चल जाता है तो अगर आप देखो तो इस stock ने 2016 से लेके 2027 साथ सालों में कुछ खास perform किया नहीं है नीचे का 300 का level है और उपर का लगबग 560-570 के आसपास का level है तो अगर आप इस stock में अभी investment करते हो अभी देखी आपको नीचे के level के पास मिल रहा है 362 पे मिल रहा है और नीचे support zone इसका है 300 300 से जादा दूर नहीं गया 362 पे ही है अभी आपको ये एक lower range में मिल रहा है सस्ते में यहां अगर आप buy करते हो अगर hold करते हो उसके बाद 6 महीने 12 महीने एक साल wait करते हो तो यह stock आपको उपर के level दिखा सकता है और यह stock वापस उपर बढ़ता हुआ आपको 500 तक जाता हुआ भी दिख सकता है तो यह analysis है इस basis पे आपको long term के लिए बता रहा हूँ अगर long term के ल आज बायक कर सकता है